तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो है cultivation of sugarcane. Sugarcane के बारे में आज हम पढ़ेंगे। ओके, सबसे पहले कंटेंट्स देख लेते हैं कि क्या क्या इस लेक्चर लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं। ओके, कौन कौन से पॉइंट्स जो हैं वो आज डिस्कस किए जाएँगे। फर्स्ट ऑफ ऑल इंट्रोडक्शन देखेंगे Sugarcane के बारे में कि Sugarcane क्या होता है, क्या यूज क्या है इसका, है ना, बेनिफिट्स क्या है, कैसे इसको ग्रो करते हैं, बोटेनिकल नेम और रीजन वगैरह देखेंगे, है ना। नेक्स्ट जो है वो इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस देखेंगे, पढ़ेंगे Sugarcane की कि कौन कौन सा यूज होता है, किस तरीके से इकोनॉमिकली ये जो क्रॉप है Sugarcane की वो इम्पोर्टेंट है। Next is area and distribution कि कहाँ Sugarcane की कल्टीवेशन ज़्यादा होती है, किस एरिया में Sugarcane की कल्टीवेशन कम है। ओके, कौन सी कंट्री में ज़्यादा होती है, कौन सी फर्स्ट रैंक इंडिया का कौन सा रैंक है Sugarcane कल्टीवेशन के अंडर। स्पीसीज देखेंगे, Sugarcane की कितनी स्पीसीज होती हैं, कितनी प्रजातियाँ जो बोलते हैं ना, तो कौन कौन सी स्पीसीज हैं उनके बारे में आज डिस्कस करेंगे। उसके बाद रूट सिस्टम क्या होता है Sugarcane क्रॉप में, कौन सा रूट सिस्टम होता है इसमें। और लास्ट में जो हम लोग पढ़ेंगे आज वो है स्टॉक एंड क्लाइमेट, कि क्लाइमेटिक कंडीशंस कैसी चाहिए होती हैं Sugarcane क्रॉप को कल्टीवेट करने के लिए, ग्रो करने के लिए। ओके, और जो Sugarcane की स्टॉक होती है उसके बारे में भी थोड़ा बहुत डिस्कस आज हम करेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से। बोटेनिकल नेम जो है Sugarcane का वो है सैचरम ऑफिसिनेरम। ये एक स्पीसीज है। ओके, इंडिया में ये ज़्यादा ग्रो की जाती है, इसलिए इसका नाम जो है बोटेनिकल नेम सैचरम ऑफिसिनेरम रखा जाता है। ओके, जैसे कि वीट में ट्रिटिकम एस्टिवम होती है ना बोटेनिकल नेम, लेकिन स्पीसीज उसकी काफी होती है। तो ये नहीं होता कि एक ही सैचरम ऑफिसिनेरम सभी Sugarcane वैरायटीज का यही बोटेनिकल नेम होगा। Okay, depending upon the type, depending upon the जो किस कंडीशन के अंदर ग्रो की जाती है, कौन सी वैरायटी है, उसके ऊपर ये डिपेंड करता है कि उसका बोटेनिकल नेम क्या होगा। ओके, वैसे ये फाइव टाइप्स की स्पीसीज हैं, फाइव टाइप्स होती हैं Sugarcane की स्पीसीज। ओके, तो किस कंट्री में कौन सी स्पीसीज ग्रो की जाती है, कौन सी स्पीसीज का ज़्यादा यूज क्या होता है, उसको हम उसका एज ए बोटेनिकल नेम हम लोग उसको प्रोनाउंस करते हैं। ओके, तो जो आ, सबसे ज्यादा कल्टीवेशन होती है वो इस स्पीसीज की होती है, सैचरम ऑफिसिनेरम की, तो इसलिए इसको बोटेनिकल नेम भी इसका यही बोला जाता है। जीनस कौन सा होता है इसमें? इसमें सैचरम जो जीनस है। ओके, ओरिजिन जो न्यू गिनिया है कंट्री, उसमें जो इसका ओरिजिन है वो कंसीडर किया जाता है। ये माना जाता है कि इसका जो ओरिजिन हुआ था Sugarcane का, वो कहाँ से हुआ था? न्यू गिनिया से। न्यू गिनिया से बाकी की सारी कंट्रीज में ये इंट्रोड्यूस हुआ था। It is derived from Sanskrit word sharkara. Okay, जो संस्कृत वर्ड है शर्करा, उससे Sugarcane का नाम, जो Sugarcane नाम पड़ा है। ओके, जिसका मतलब होता है वाइट शुगर, वाइट शुगर जो कि क्रिस्टल शुगर होती है। ओके, शर्करा का मतलब क्या होता है? वाइट शुगर, जो हम लोग आम घरों में यूज करते हैं। ओके, जो दाने वाली चीनी होती है, तो शर्करा को वाइट शुगर बोला जाता है। It is an important crop in the Indian subcontinent. सभी को पता ही है कि जो Sugarcane की कल्टीवेशन है, जो गन्ने की खेती है, वो काफी पॉपुलर है इंडिया में। ओके, इंडिया में सेकंड रैंक है इंडिया का Sugarcane प्रोडक्शन में। ओके, तो इंडिया में ये एक इम्पोर्टेंट क्रॉप है जो कि ग्रो की जाती है अलग-अलग जगह पे। Sugar industry is second largest agro based industry next only to the textile. जो Sugarcane इंडस्ट्रीज है, जो शुगर मिल्स होती हैं, ओके, टेक्सटाइल मिल्स जो हैं उनके बाद में इनका दूसरा नंबर है। सेकंड नंबर पे आती है Sugarcane इंडस्ट्रीज, मतलब जो शुगर मिल्स होती हैं जिससे कि शुगर बनाने के लिए जो जो इंडस्ट्रीज की रिक्वायरमेंट होती है, ओके, आ, सबसे पहले जो उसका जूस निकालते हैं, है ना, बाद में उससे गुड़ बनाया जाता है, तो उसको कहाँ बनाया जाता है? Sugarcane इंडस्ट्रीज में। ओके, तो वो सारी इंडस्ट्री जो Sugarcane इंडस्ट्रीज है ना, तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री हमारे इंडिया में फर्स्ट रैंक पे है और सेकंड एग्रो बेस्ड सिस्टम में सेकंड रैंक जो रैंक है वो किसमें आता है? Sugarcane इंडस्ट्री का।
Sugarcane crop contributes more than 62% of world sugar production. जो Sugarcane क्रॉप है टोटल वर्ल्ड की 100% प्रोडक्शन में से 62% प्रोडक्शन जो किससे होती है, Sugarcane से होती है। और भी कई क्रॉप्स हैं जैसे शुगर वीट है, बाकी की प्रोडक्शन जो है उन क्रॉप से की जाती है, लेकिन 62% पॉपुलेशन, अ, 62% जो प्रोडक्शन है शुगर की, 100% प्रोडक्शन में से 62% प्रोडक्शन किस पे डिपेंड करती है, Sugarcane क्रॉप से हम लोग लेते हैं। Globally 60% of white crystal sugar comes from ये जो, अ, Sugarcane and 40% comes from sugar beet. जो Sugarcane है एक, अ, दूसरी क्रॉप होती है जिसका कि शुगर प्रोडक्शन के लिए यूज किया जाता है, वो है शुगर बीट। ओके, तो Sugarcane से हम लोग 60% शुगर एक्सट्रैक्ट करते हैं, जबकि जो शुगर बीट है जो रेड, अ, रेड कलर की होती है ना, जूस वगैरह बनाने में भी आप लोगों ने देखा होगा शुगर बीट को। ओके, तो 40% जो शुगर बनती है वो शुगर बीट से बनती है और बाकी की 60% शुगर का यूज किससे होता है, किससे एक्सट्रैक्ट होती है शुगर, Sugarcane से। Okay, India is the one of the major producer of sugarcane and sugar in the world. जो इंडिया है, जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि इसका जो है फर्स्ट रैंक है। ओके, Sugarcane का रैंक जो है, not sorry first नहीं सेकंड रैंक है Sugarcane प्रोडक्शन का इंडिया का। ओके, फर्स्ट आगे हम पढ़ेंगे जो ब्रिटेन है फर्स्ट, आ, कौन सा इंडिया का रैंक जो है वो सेकंड है। ओके, बाकी भी कई इंपॉर्टेंट कंट्रीज है वो हम लोग एरिया एंड डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर पढ़ेंगे। नेक्स्ट is important क्या है इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस इसकी। Sugarcane provides cheapest form of energy giving food. Okay, जो फूड एनर्जी होती है, ओके, जो ग्लूकोज है या सुक्रोज है, सुक्रोज को किससे एक्सट्रैक्ट किया जाता है, शुगर से, Sugarcane से। ओके, तो ये एक फूड एनर्जी है, जैसे कि ग्लूकोज, जिसका ग्लूकोज एनर्जी लेवल कम हो जाता है उसको ग्लूकोज की ड्रिप लगाई जाती है ना एनर्जी को बढ़ाने के लिए। तो ग्लूकोज के जैसे ही एक सुक्रोज होता है, सिंपलेस्ट फॉर्म होती है एनर्जी की सुक्रोज। ओके, तो Sugarcane जो है सुक्रोज का एक चीपेस्ट सोर्स है। इजीली हम लोग जो विदाउट स्पेंडिंग मच कॉस्ट हम लोग इजीली जो ज़्यादा कॉस्ट को स्पेंड किए बिना हम लोग Sugarcane से जो एनर्जी का सोर्स है सुक्रोज उसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। In addition to sugar 38 value added products are obtained. Sugar के अलावा 38 ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो कि हम लोग Sugarcane से लेते हैं। Juice is use for making of white sugar. जो इसका जूस निकाला जाता है उससे वाइट शुगर बना सकते हैं, ब्राउन शुगर बनाई जा सकती है, ओके, या जैगरी बनाते हैं, जैगरी जिसको गुड़ बोला जाता है, ओके, गुड़ का भी आ, काफी अच्छा जो आ, गुड़ का यूज किया जाता है, ओके, काफी टेस्टी होता है जो। तो इसके जूस से हम लोग जो क्रिस्टल शुगर होती है, वाइट शुगर, वो बना सकते हैं, ब्राउन शुगर इससे बनती है, और जैगरी गुड़ भी इससे बनाया जाता है। It is a source as biofuel. इसका यूज जो है बायोफ्यूल के रूप में किया जा सकता है। इससे इथेनॉल बनती है ना। आजकल जो नई गाड़ियाँ आती हैं ना, जो पेट्रोल है, पेट्रोल के अंदर हमने टेन परसेंट मिक्सिंग की है इथेनॉल की, ओके, तो वो इथेनॉल कहाँ से प्राप्त होता है, कहाँ से मिलता है? Sugarcane से, ओके, Sugarcane से इथेनॉल बनाते हैं और बाद में उसको ब्लेंड करते हैं पेट्रोल के साथ, ओके, तो ये एक बायोफ्यूल है Sugarcane. इससे जो फाइबर बनाई जाती है, फर्टिलाइजर इससे बनाए जाते हैं, ओके, तो इस तरीके से काफी जो प्रोडक्ट्स हैं, 38 प्रोडक्ट्स इससे बनाए जाते हैं Sugarcane से। बैगेज इससे बनते हैं, मोलासेस इससे बनाए जा सकते हैं, ओके, मोलासेस क्या होता है, जिससे कि जो कि बाद में अल्कोहल प्रोडक्शन में काम आते हैं, ओके, तो इस तरीके से जो 38 वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स जो हैं जिनका अच्छा यूज होता है बाद में डेली लाइफ में, डेली रूटीन में, वो 38 टाइप के प्रोडक्ट हम लोग Sugarcane से बनाते हैं। Next is area and production. Brazil has the largest sugarcane area. जो ब्राजील है कंट्री, उसका रैंक फर्स्ट है Sugarcane प्रोडक्शन में, ओके। और कौन कौन सी कंट्रीज हैं, जैसे क्यूबा है, चाइना है, पाकिस्तान, मैक्सिको है, साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, ये सारी कंट्रीज जो हैं इनमें Sugarcane प्रोडक्शन होती है, Sugarcane कल्टीवेट किया जाता है। फर्स्ट जो रैंक है वो जो हाईएस्ट Sugarcane प्रोडक्शन होता है जिस कंट्री में, वो है ब्राजील।
Okay, today India rank second in the world. मैंने स्टार्टिंग में बताया था जो इंडिया का रैंक है प्रोडक्शन के अंदर वो है सेकंड आफ्टर ब्राजील, ब्राजील का फर्स्ट है। In terms of area and production, जो एरिया भी सेकंड नंबर पे है, जो Sugarcane प्रोडक्शन के अंडर हमारा एरिया है वो भी सेकंड नंबर पे है, और जो हमारी प्रोडक्शन है वो भी सेकंड नंबर पे है। ओके, तो एरिया जो है 4.1 मिलियन हेक्टेयर एरिया जो हम लोग कवर करते हैं Sugarcane क्रॉप के अंडर। ओके, इतने एरिया पे, अ, इंडिया में Sugarcane क्रॉप जो है वो कल्टीवेट होती है 4.1 million hectare. Among the states, Uttar Pradesh occupies half of the total area followed by Maharashtra. जो हाईएस्ट एरिया, अ, कल्टीवेशन एरिया कल्टीवेट है, अ, कल्टीवेशन किया जाता है Sugarcane का, हाईएस्ट एरिया जो है वो किस स्टेट में है? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश जो है वो फेमस स्टेट है Sugarcane प्रोडक्शन में। और उसके बाद जो है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में भी काफी, अ, एरिया जो है वो Sugarcane कल्टीवेशन के अंडर आता है। In terms of productivity, Tamil Nadu leads followed by Karnataka and Andhra Pradesh. अगर प्रोडक्टिविटी की बात करें, ओके, प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी में डिफरेंस जो है वो मैं आप लोगों को ऑलमोस्ट सारी क्लासेस में डिस्कस कर लेते हैं, इसमें भी करेंगे। जो प्रोडक्शन है मतलब जितना एरिया अगर ज्यादा होगा तो ऑब्वियसली प्रोडक्शन भी ज्यादा होगी। ओके, अगर एरिया इंक्रीज होता है इसका मतलब प्रोडक्शन इंक्रीज होगी। लेकिन प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी में डिफरेंस क्या होता है कि जो पर यूनिट प्रोडक्शन है उसको हम लोग प्रोडक्टिविटी बोलते हैं। कि, अ, जैसे, अ, 1 मीटर इंटू 1 मीटर उसको हम एक यूनिट पर बोल देते हैं। तो वहाँ से मतलब एक प्लांट से अगर हमें ज्यादा, अ, जो शुगर है, ज्यादा जूस जो है वो मिल रहा है, तो इसका मतलब उसकी प्रोडक्टिविटी ज्यादा है। ओके, जैसे कि वीट के एग्जांपल में भी है, मैंने आपको बताया था कि पर यूनिट अगर हमें, जैसे एक एकड़ है, है ना, एक एकड़ में अगर हमें, अ, 20, अ, जो, अ, क्विंटल वीट प्रोड्यूस होती है, तो उस एक एकड़ की कितनी प्रोडक्टिविटी होगी? 20 क्विंटल। लेकिन अगर हमारे पास जो एरिया है वो ज्यादा है और वहाँ से प्रोडक्शन 40 क्विंटल होगी, तो प्रोडक्शन तो ज्यादा होगी, 20 क्विंटल प्रोडक्शन तो ज्यादा होगी, लेकिन उस केस में हमारे पास एरिया जहाँ पे प्रोडक्शन दो गुना हुई है, लेकिन वहाँ पे एरिया हमने तीन गुना यूज किया, तो इसका मतलब कि एरिया जितना हमने तीन गुना ज्यादा एरिया कवर किया है तो प्रोडक्शन भी तीन गुना होनी चाहिए थी, है ना। तो इसका मतलब उस एरिया एरिया पे जो प्रोडक्शन है, पर यूनिट प्रोडक्शन जो है वो कम है। ओके, तो प्रोडक्टिविटी जो है वो यहाँ पे तमिलनाडु में ज्यादा है, सेकंड नंबर पे कर्नाटका में है और थर्ड नंबर पे है तो आंध्र प्रदेश में है। इसका मतलब कि जितना एरिया अगर जो उत्तर प्रदेश में यूज होता है कल्टीवेशन के लिए Sugarcane की, उतना ही एरिया अगर तमिलनाडु में यूज होगा तो यूपी के कंपैरेटिव वहाँ पे जो टोटल प्रोडक्शन होगी वो ज्यादा होगी। ओके, गॉट it. तो इस तरीके से जहाँ पे प्रोडक्टिविटी ज्यादा होती है, मतलब पर यूनिट एरिया हम लोग ज्यादा प्रोड्यूस कर रहे हैं, ज्यादा जो यील्ड प्राप्त कर रहे हैं। ओके, तो प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ती है, कैसे इंक्रीज होगी, सॉइल पे डिपेंड करती है। अगर सॉइल अच्छी है तो प्रोडक्टिविटी भी अच्छी होगी, अगर सॉइल की हेल्थ जो है वो अच्छी नहीं है तो प्रोडक्टिविटी भी जो है वो कम होगी। Okay, Bihar, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Karnataka, Gujarat and Punjab are the other cane growing states. जो बाकी की स्टेट्स जैसे कि बिहार, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटका, गुजरात और पंजाब में भी जो Sugarcane की कल्टीवेशन है वो की जाती है। नेक्स्ट is species. अब स्पीसीज के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। Sugarcane in India is growing in two distinct agroclimatic region. जो दो एग्रोक्लाइमेटिक रीजन्स हैं उसके अंडर ग्रो किया जाता है Sugarcane को। ओके, फर्स्ट जो है वो है ट्रॉपिकल और सेकंड जो है सब ट्रॉपिकल। ट्रॉपिकल जो रीजन है उसके अंडर कौन कौन सी स्टेट्स आती हैं, जैसे महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटका है, गुजरात है और तमिलनाडु। ये स्टेट्स जो हैं जिसमें कि Sugarcane क्रॉप को कल्टीवेट किया जाता है, जो कि वेल नोन स्टेट्स हैं जहाँ पे Sugarcane कल्टीवेशन होती है, ये ट्रॉपिकल एरिया के अंडर आती है। और सब ट्रॉपिकल एरिया के अंडर जैसे उत्तर प्रदेश है, पंजाब है, हरियाणा है, बिहार है, ये वाली स्टेट्स जो हैं वो सब ट्रॉपिकल एरिया के अंडर हम लोग कंसीडर करते हैं। नेक्स्ट जो है कितनी स्पीसीज कितने टाइप्स की होती हैं, मेनली मैंने फाइव टाइप की स्पीसीज बताई थी। थ्री जो है वो कल्टीवेटेड स्पीसीज हैं, और टू टाइप्स की जो स्पीसीज हैं वो वाइल्ड स्पीसीज है, मतलब कि जिसको कल्टीवेट नहीं किया जाता, लेकिन वो भी एक आ, जो इसी के अंडर Sugarcane की स्पीसीज के अंडर ही कंसीडर की जाती हैं। तो देख लेते हैं जो थ्री हमारी कल्टीवेटेड स्पीसीज हैं वो कौन कौन सी हैं। फर्स्ट जैसे सैचरम ऑफिसनेरम, ये एक वेल नॉन जो फेमस स्पीसीज है। सेकंड जो है सैचरम बारबेरी है, ओके, सैचरम साइनेंस है। थर्ड जो कल्टीवेट कल्टीवेटेड स्पीसीज है, मतलब जिसकी की कल्टीवेशन की जाती है, जिसको कि हम लोग उगाते हैं खुद से। ओके, नेक्स्ट जो two wild species, wild species जो कि जंगलों में अपने आप हो जाती है, ओके, जिसको हम लोग ग्रो नहीं करते, लेकिन वो भी उसके भी जो करेक्टरिस्टिक्स हैं वो Sugarcane की इसी वैरायटीज, इसी स्पीसीज से मिलते जुलते होते हैं, तो इसलिए Sugarcane के अंडर ही उनको भी कंसीडर किया जाता है। तो वो कौन कौन सी है? सैचरम स्पॉन्टेनियम है और सैचरम रोबस्टम है। ओके, तो ये जो फाइव स्पीसीज हैं Sugarcane की, उनमें से तीन जो स्पीसीज हैं वो कल्टीवेटेड स्पीसीज हैं, मतलब जिनको कल्टीवेट किया जाता है, जिनको उगाया जाता है, जिससे प्रोडक्शन ली जाती है, और जो बाकी की दो हैं वो वाइल्ड स्पीसीज के अंडर आती है। Saccharum officinarum, these are thick and juicy canes, good for chewing purpose also. ये आ, अच्छे जो जूस कंटेंट है, इनसे हम लोग अच्छा जूस कंटेंट ले सकते हैं। हाईएस्ट जो इसकी प्रोडक्टिविटी जो है, प्रोडक्शन जो है इसकी हाईएस्ट होती है, जूस कंटेंट इसमें ज़्यादा होता है। ओके, और इस आ, ये आ, इतना हार्ड नहीं होता, ताकि हम लोग जो इसको च्यूइंग पर्पस के लिए भी यूज कर सकते हैं। These contains high sugar content, low fibre. जो शुगर कंटेंट होता है इनमें ज्यादा होता है, जितना ज्यादा शुगर कंटेंट होगा उतना ज्यादा जो आ, उससे जो प्रोडक्टिविटी, जो प्रोडक्शन है उससे हम लोग ज्यादा गुड़ बना सकते हैं, जो फाइनल हमारे प्रोडक्ट्स हैं वो ज्यादा बना सकते हैं। ओके, तो शुगर कंटेंट इनमें ज्यादा होता है और फाइबर का कंटेंट जो है वो कम होता है। Resistant to smut but are susceptible to red rot. जो रेड रोट है, ओके, डिजीज जो है उससे वो इसमें अटैक जो है उसका वो ज्यादा होता है, लेकिन जो स्मट है उसके अटैक के लिए ये रेजिस्टेंट होती है, मतलब स्मट का अटैक जो है इसमें वो कम होता है।
Cultivation limited to tropical areas, जो ट्रॉपिकल एरियाज होते हैं उसमें जो कल्टीवेशन है वो इसकी लिमिटेड है, ट्रॉपिकल एरिया में इसकी ज्यादा कल्टीवेशन नहीं होती। नेक्स्ट जो स्पीसीज हैं सैचरम साइनेंस और Saccharum barberi. Saccharum sinensis it is indigenous to north eastern India, ये एक इंडिजिनियस स्पीसीज है, ओके, जिसका कि ओरिजिन जो है इंडिया में है। ये इंडिजिनियस स्पीसीज है जो कि नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया से रिलेटेड है। They have long and thin stalks, broad leaves, low to medium sucrose content and early matured. ये जो स्पीसीज है ये कम समय में मैच्योर हो जाती है, ओके, कम समय एज कंपेरेटिव जो सैचरम ऑफिसनेरम है जिसको almost one year and eight months के नियर अबाउट लगते हैं मैच्योर होने के लिए, उसके कंपैरेटिव ये जो स्पीसीज है इसको बहुत कम समय लगता है, ऑलमोस्ट वन ईयर के अराउंड, ओके। तो इसमें शुगर का जो कंटेंट है वो भी कम होता है, जो जूस कंटेंट है वो भी कम होता है, ओके, जल्दी मैच्योर हो जाते हैं। जो इसके लीव्स होते हैं वो ज्यादा ब्रॉड होते हैं as compare to officinarum species. जो, अ, इसके लीव्स हैं वो ज्यादा ब्रॉड होते हैं। जो इसकी स्टॉक जो है, जो स्टेम होती है, स्टॉक बोलते हैं, तो वो थिन होती है, पतली होती है as compare to officinarum. Long internodes are present, जो इंटरनोड्स होती हैं वो लंबी होती हैं इसमें, ओके। सैचरम बारबेरी जो है ये भी इंडिजिनियस स्पीसीज है नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया की। It is characterized by short and thin stalk, जो स्टॉक का साइज होता है वो थिन होता है, छोटा साइज होता है, नैरो लीव्स होते हैं इसके, and low to medium sucrose content and early maturity. जो सुक्रोज कंटेंट है वो भी कम होता है, जूस कंटेंट बोल सकते हो आप, वो कम होता है। और ये जो, अ, मैच्योरिटी पीरियड है इनका वो भी इनका बहुत कम है as compare to officinarum. Next is root system. Root system कैसा होता है, यहाँ पे आप लोग जैसा कि देख सकते हो प्राइमरी शूट्स हैं, सेकेंडरी शूट्स हैं ना, फाइब्रस रूट सिस्टम होता है, ओके। आप लोग देख सकते हो नीचे जो रूट सिस्टम है ना, ये धागे जैसा होता है, ओके, तो इसलिए इसको फाइब्रस रूट सिस्टम बोला जाता है।
Two types of roots, दो टाइप्स इसकी इसी रूट्स होती हैं, set roots and shoot roots. Set roots होती हैं, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, जो राइट हैंड साइड में आपकी पिक्चर लगी हुई है कि जो टू टाइप्स की रूट्स हैं, सेट रूट्स और शूट रूट्स। जो शूट रूट्स होती हैं वो थोड़ी सी लंबी और सीधी होती हैं, जो सेट रूट्स हैं वो थोड़ी सी जिगजैग मोशन में यहाँ पे देख सकते हो आप लोग। जो सेट रूट्स होती हैं ये स्टार्टिंग के टाइम आती हैं। ओके, स्टार्टिंग के टाइम जो है सेट रूट्स आती हैं, और जो शूट रूट्स होती हैं ये परमानेंट होती हैं। Okay, next is stalk, रफली cylindrical and compose distinct nodes and internodes. जो स्टॉक किसको बोलते हैं? जिसमें कि जूस कंटेंट होता है। ओके, जो स्टेम होती है ना इसकी, बाकी क्रॉप्स में हम लोग स्टेम बोलते हैं, इसमें स्टॉक बोलते हैं। तो स्टॉक्स में नोड्स और इंटरनोड्स होती हैं, सिलिंड्रिकल इन शेप होता है। Above portion of plant which bears leaves and flowers, जो ऊपर वाला पोर्शन होता है वहां पे लीव्स होते हैं और फ्लावर्स आते हैं। A small portion of stalk is below ground which is called as root stock. जो स्टॉक के ऊपर होता है उसके में फ्लावर और लीव्स होते हैं। जो स्टॉक के नीचे वाला पोर्शन होता है वहां पे रूट्स आती हैं, जो कि दो टाइप्स की होती हैं ना, टू टाइप्स की, रूट, रूट स्टॉक, जो शूट रूट होती हैं दूसरी, है ना। At each node there is a bud, sometime known as an eye, appearing on opposite sides of the cane. जो हर एक नोड होती है, है ना, एक नोड के ऊपर दूसरी नोड होती है, दूसरी के ऊपर तीसरी। ओके, तो जहाँ पे दोनों ज्वाइंट होती है, जहाँ पे दोनों अटैच होती हैं, वहां पे एक बड होती है। ओके, जहां से जो नया प्लांट बनता है। ओके, तो उसको समटाइम जो हमें ऐसी दिखाई देती है कि आ, उसको आंख, आ, जो लोकल लैंग्वेज में आंख भी बोला जाता है, है ना, वो ऐसा दिखाई देती है कि वहां से जो एक आंख के जैसा स्ट्रक्चर बनाती है वो, इसलिए उसको आंख भी बोला जाता है। उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? बड, जहां से कि नया प्लांट इजीली बनाया जा सकता है, नया प्लांट बनता है। Okay, below the bud there is a raised portion called as leaf.
Scar attachment between leaf sheath and stalk. जो लीफ शीथ होती है और स्टॉक, जो स्टॉक होती है वहाँ से एक रेज्ड पोर्शन, थोड़ा सा पोर्शन जो है उठा हुआ दिखाई देता है, उसको क्या बोला जाता है? स्कार अटैचमेंट। ओके, जो उठा हुआ पोर्शन होता है ना, वहाँ पे अटैचमेंट होती है एक के साथ दूसरी बड की, तो उसको स्कार अटैचमेंट बोला जाता है। Okay, the inflorescence of sugarcane generally called as arrow. जो इन्फ्लोरेसेंस क्या होती है कि जो अरेंजमेंट होता है लीव्स का, फ्लावर्स का, जो अरेंजमेंट होता है किसी भी प्लांट पे, उसको हम लोग बोलते हैं इन्फ्लोरेसेंस। तो किस तरह का अरेंजमेंट होता है उसको हम बोलते हैं एरो। ओके, तो इन्फ्लोरेसेंस इसकी क्या कहलाती है? एरो कहलाती है। Sugarcane flower at the age of 10 to 12 months. Average flower produce करने की uh, जो पीरियड है वो 10 से लेकर 12 मंथ क्या है। Okay, 10 to 12 months after sowing जो फ्लावरिंग पीरियड आता है। नेक्स्ट is climate. कैसा क्लाइमेट चाहिए होता है इसको? Sugarcane is a tropical plant. Okay, tropical climate जो है इसको ज्यादा इजीली जो उसमें ग्रो कर सकता है, ज्यादा फेवरेबल है tropical climate. It will grow in tropical and sub tropical both of the region. लेकिन ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल दोनों रीजन में ही ये जो प्लांट है वो इजीली ग्रो कर सकता है। A growing season which is long and warm with adequate rainfall or irrigation, long hours of bright sunshine and higher relative humidity. जो इसका ग्रोइंग सीजन होता है, ओके, जिसमें कि वार्म क्लाइमेट हो, वार्म क्लाइमेट हो, जो एडिक्वेट रेनफॉल होती है जहाँ पे, या इरिगेशन अवेलेबल हो, और जो सनशाइन है, मतलब जहाँ पे जो दिन है वो ज्यादा लंबे समय के लिए हो, दिन बड़े हों और रातें छोटी हो, तो उस एरिया को, जो उस एरिया में Sugarcane की कल्टीवेशन जो है वहाँ पे अगर हम लोग करते हैं तो प्रोडक्शन ऑब्वियसली ज्यादा होगी, क्योंकि वहाँ का जो ये वाली कंडीशंस हैं ये ऑप्टिमम है। ओके, ट्रॉपिकल सीजन क्या होता है? Which are the season, which are the region of earth और equator between the Tropics of Cancer in the north.
ओके, जो सिंपल अगर मैं आप लोगों को बताऊँ कि जहाँ पे जो ट्रॉपिकल सिस्टम होता है, जहाँ पे विंड्स जो हैं वो जहाँ पे ज्यादा होती हैं, जो या जहाँ पे जो वार्म क्लाइमेट है, ओके, वार्म क्लाइमेट है अगर यहाँ पे, तो उसको हम लोग ट्रॉपिकल, जहाँ पे गर्मी ज्यादा होती है, सिंपल सिंपली अगर मैं बताऊँ, ओके, तो वहाँ पे ये जो क्रॉप है वो इजीली ग्रो कर सकती है। ट्रॉपिकल सीजन जहाँ पे बहुत ज्यादा गर्मी पड़ती है लेकिन रेनफॉल भी इनफ है। सब ट्रॉपिकल मतलब रेनफॉल तो इनफ है लेकिन गर्मी as compare to other season वहाँ पे कम है। Ripening season of around two to three months duration having warm days. जो राइपनिंग सीजन होता है वहाँ पे वहाँ पे जो आ, अगर वार्म सीजन है तो राइपनिंग सीजन के लिए वो अच्छा सीजन होता है। Clear skies, cool nights and relatively और dry weather without rainfall and high difference in day and night. जहाँ जब जो मैच्योरिटी पीरियड है, जिसको हम लोग राइपनिंग पीरियड भी बोलते हैं, तो Sugarcane के केस में ये दो से तीन मंथ का होता है। Two to three month sugarcane will take to mature. तो दो से तीन मंथ का होता है राइपनिंग पीरियड। तो उस पीरियड के लिए कौन सा क्लाइमेट अच्छा है, कौन सी क्लाइमेटिक कंडीशंस अच्छी हैं जिसमें कि जो दिन है वहाँ पे गर्मी ज्यादा होती है, जो स्काई है मतलब क्लियर बादल नहीं होने चाहिए, स्काई में बादल नहीं होने चाहिए, और जो नाइट्स हैं वो कूल, मतलब नाइट्स के रात के टाइम जो टेम्परेचर रेंज है वो थोड़ी सी कम हो, दिन के टाइम ज़्यादा भी हो सकती है। और जो वेदर है वो ड्राई होना चाहिए, मतलब ह्यूमस जो ह्यूमिडिटी है वो कम होनी चाहिए बिल्कुल। ओके, तो अगर दो से तीन मंथ तक ये वाली कंडीशन रहती है तो वो बेस्ट होती है इसकी मैच्योरिटी के लिए। ओके, अगर आ, ये वाली कंडीशन ऑप्टिमम कंडीशन के अंडर हम लोग ग्रो करते हैं Sugarcane को, तो डेफिनेटली इसका इफेक्ट ये होता है कि जो आ, शुगर की प्रोडक्शन है या जूस प्रोडक्शन है उसकी क्वालिटी भी ज़्यादा अच्छी होती है और क्वांटिटी भी ज़्यादा होती है। ओके, क्वालिटी अच्छी होती है और क्वांटिटी ज़्यादा होती है। Warm summer growing season with adequate rainfall is an ideal climate. जैसे मैंने पहले बताया कि जो वार्म समर ग्रोइंग सीजन है, जब इसकी ग्रोइंग ग्रो करना स्टार्ट करता है तो जो वार्म कंडीशंस है, मतलब थोड़ा सा जो अगर टेम्परेचर रेंज थोड़ी सी ज्यादा भी है ओके, तो वो अच्छी है विद इनफ रेनफॉल। साथ ही साथ रेनफॉल अगर या रेनफॉल नहीं, इरिगेटेड एरिया है तो इरिगेशन फैसिलिटीज अच्छी होनी चाहिए, ताकि क्योंकि गर्मी जो जब टेम्परेचर रेंज ज़्यादा होती है तब जो वाटर की रिक्वायरमेंट है वो भी इंक्रीज हो जाती है। ओके, तो उस केस में रेनफॉल, अगर रेनफॉल रेनफेड एरिया है तो रेनफॉल अच्छी होनी चाहिए, अगर इरिगेटेड एरिया है तो इरिगेशन जो है फैसिलिटी अच्छी होनी चाहिए। टेम्परेचर जो है वो 50 डिग्री सेल्सियस से कम टेम्परेचर चल जाता है अगर ग्रोइंग सीजन है। ओके, Sugarcane का ग्रोइंग सीजन होता है जब, तब जो टेम्परेचर रेंज है वो 50 से अगर ऊपर जाती है तब आ, इसकी जो ग्रोइंग, जो इसकी ग्रोथ है वो रुक जाती है। लेकिन अगर 50 डिग्री सेल्सियस तक है या उससे कम है तो ये अच्छी आ, तरह ग्रो कर सकता है, इजीली ग्रो कर सकता है उस एरिया पे। More than 20 degree Celsius slow its growth. जो अगर टेम्परेचर रेंज जो 20 डिग्री सेल्सियस से कम हो जाती है, ओके, अगर टेम्परेचर रेंज 50 से कम है और 20 से ज्यादा है तो उस केस में जो इसकी ग्रोथ है वो बिल्कुल अच्छी होगी। लेकिन अगर 50 से ऊपर चला जाता है टेम्परेचर या 20 डिग्री से नीचे आ जाता है तब जो इसकी ग्रोथ है वो कम हो जाती है या स्लो हो जाती है। लो टेम्परेचर रिड्यूस टिलरिंग, जो टिलरिंग है जो कि डायरेक्ट इफेक्ट करता है हमारा प्रोडक्शन को, तो टिलरिंग की प्रोसेस जो है वो कम हो जाती है अगर टेम्परेचर रेंज कम है तो। ऑप्टिमम टेम्परेचर, जो ऑप्टिमम टेम्परेचर रेंज है 26 degree to 36 degree Celsius. 26 से 36 डिग्री सेल्सियस अगर टेम्परेचर रेंज है तो वहां पे जो प्रोडक्शन है या क्वालिटी है प्रोडक्शन की वो सबसे अच्छी होगी। Ideal climate for cultivation of sugarcane in our country such as Maharashtra है और कुछ एरिया कर्नाटक में भी है और आंध्र प्रदेश। ओके, तो इन तीन स्टेट्स में जो कंडीशंस है Sugarcane प्रोडक्शन के लिए वो बिल्कुल आइडियल कंडीशंस है। Sugarcane सिंथेसिस, जब शुगर सिंथेसिस होती है, मतलब आ, शुगर जो जूस बनता है, शुगर बनता है उनमें जूस तो पहले से होता है, मतलब जब मिठास जो आनी स्टार्ट होती है टिलरिंग स्टेज पे, तब जो टेम्परेचर रेंज है वो 30 डिग्री सेल्सियस होता है, होना चाहिए। जब जो मिठास आती है, जो शुगर आ, शुगर जो जूस में जो सब स्टार्टिंग में जो जूस होता है वो इतना मीठा नहीं होता, उसमें शुगर कंटेंट कम होता है, लेकिन धीरे धीरे शुगर कंटेंट उसमें इंक्रीज होता रहता है। तो Sugarcane कैसे इंक्रीज होगा? अगर टेम्परेचर रेंज अच्छा है, टेम्परेचर अगर 30 डिग्री सेल्सियस है तो शुगर कंटेंट जो है जूस में वो अच्छा होगा। ओके, टिलरिंग कब ज्यादा होगी? 30 टू 35 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रेंज है अगर तो। जो रूट्स होती हैं Sugarcane की वो थर्टी सिक्स डिग्री सेल्सियस पे अच्छा ग्रो करती हैं। ओके, आ, ये टेम्परेचर जो है ये सॉइल का टेम्परेचर होना चाहिए, क्योंकि एनवायरनमेंट में टेम्परेचर कम हो सकता है या ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन टेम्परेचर अगर रूट रूट का 36 डिग्री है तो उसमें जो रूट्स हैं वो अच्छे से ग्रो करती हैं। शूट ग्रोथ कब अच्छी होती है? जब 36 डिग्री सेल्सियस होता है temperature. Okay, short day length decrease in number of tillers और plants, long day length produce more dry matter. जो जो आ, मतलब छोटे दिन हो जाते हैं, बड़े दिन होते हैं ना गर्मी, आ, तो उसमें अगर शॉर्ट डे अगर शॉर्ट डे है तो उसमें जो Sugarcane की प्रोडक्शन है वो कम होगी। तो Sugarcane किस टाइप के डेज को ज्यादा प्रेफर करता है Sugarcane क्रॉप, तो उसके लिए कौन से लॉन्ग डे चाहिए होते हैं। ओके, जिसमें जो सनशाइन आवर्स हैं वो ज्यादा हो, ताकि जो क्रॉप है हमारी वो अच्छे से ग्रो कर सके और उसके प्रोडक्शन जो है वो ज्यादा ले सके। तो ऐसा एरिया हमने जो अगर हमारे पास है तो हम लोग ने शुगर Sugarcane जो है वहाँ पे कल्टीवेट कर सकते हैं। Okay, so thank you everyone, this was all about the cultivation of sugarcane part one.